हाय एवरीवन दोस्तों, आप सबका फिर से हमारे एक नई वीडियो पर स्वागत है। फिलहाल यहाँ पर आज हम लोग बात करने वाले हैं वजीरेक्स अकाउंट पे हम फंड को कैसे डिपॉजिट करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर आज मैं आप लोगों को सिंपल तरीका बताने वाला हूँ और यहाँ पर जो लोगों को यहाँ पर फेस करना पड़ रहा है वो फिलहाल यहाँ पर आईएनआर को लेकर के बहुत ज़्यादा लोगों को यहाँ पर डिपॉजिट करने में दिक्कत आ रही है। तो फिलहाल मैं आज आप लोगों को यहाँ पर आईएनआर और आईएनआर के अलावा यहाँ पर जो पीयर टू पीयर है उसके माध्यम से आज मैं आपको यहाँ पर जो सिंपल तरीका है फंड डिपॉजिट करने का वो फिलहाल आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूं। तो यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए। तो फिलहाल चलते हैं और हम वीडियो करते हैं शुरू। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक और आप सबका अपने YouTube channel dpmacademy पर स्वागत करते हैं। तो फिलहाल दोस्तों यहां पर आज हम लोग बात करने वाले हैं वजीरेक्स अकाउंट पर हम लोग कैसे यहां पर आईएनआर को डिपॉजिट करेंगे और आईएनआर के अलावा यहां पर जो दूसरा तरीका है वो है पीयर टू पीयर के माध्यम से यहां पर डिपॉजिट कैसे किया जाए। तो फिलहाल आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और यहाँ पर मैं आपको सिंपल और इजी तरीका बताने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर फॉलो करना है। तो चलिए मैं ले चलता हूँ अपने वजीरेक्स अकाउंट पर और मैं आज आपको यहाँ पर लाइव बिल्कुल दिखाने वाला हूँ डिपॉजिट कैसे किया जाता है। यहाँ पर हमने अपना वजीरेक्स अकाउंट को ओपन कर लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आज मैं आपको यहाँ पर फंड डिपॉजिट कैसे करना है इसका सिंपल और इजी तरीका बताने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को प्रॉपर देखना और यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताने वाले हैं। यदि आप लोग वजीरेक्स पर नया अकाउंट बनाते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले वजीरेक्स अकाउंट पर आपको केवाईसी करना कंपलसरी है, उसके बाद ही आप लोग यहाँ पर डिपॉजिट कर पाएंगे, अन्यथा आप नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी जिन लोगों का अकाउंट है, वेरीफाई है और केवाईसी है, वो लोग यहाँ पर सिंपली कैसे करेंगे डिपॉजिट, मैं आज आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो जब आप अपने वजीरेक्स अकाउंट को ओपन करेंगे तो ओपन करने पर आपको इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको आईएनआर का ऑप्शन मिल जाता है। इस आईएनआर ऑप्शन पर आपको पहले आपको क्या करना है, फंड वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। यहाँ पर आपको क्विक बाय, एक्सचेंज, ऑर्डर और फंड, फंड वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर चूज करना है। तो सिंपली आपको फंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पर आईएनआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप आईएनआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो मिल जाता है डिपॉजिट का, दूसरा मिलता है विड्रॉवल का। तो फिलहाल यहाँ पर मैं आज आप लोगों को डिपॉजिट करके दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पर डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपको यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फिलहाल यहाँ पर थोड़ा सा नेट की वजह से स्लो चल रहा है, तो हम थोड़ा सा इसको यहाँ पर वेट कर सकते हैं।
तो फिलहाल दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपको दो तरीका मिलता है यहाँ पर डिपॉजिट करने का। यदि आप लोग अपना आईएनआर में डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आप नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, और यदि आप दूसरे तरीका से डिपॉजिट करना चाहते हैं तो वो है इसका वजीरएक्स पीयर टू पीयर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नो फीस, यहाँ पर आपको किसी प्रकार की कोई भी यहाँ पर फीस नहीं देना पड़ेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यदि आप नेट बैंकिंग आईएनआर से डिपॉजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको फोर्टी सेवन रुपये आपको यहाँ पर फीस पेमेंट करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो डेली मैक्सिमम लिमिट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पाँच लाख के समथिंग यहाँ पर पर ट्रांजैक्शन यहाँ पर किया जा किया जाता है आईएनआर के थ्रू। और यहाँ वजीरएक्स पर यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम दोनों ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाने वाले हैं। तो नेट बैंकिंग पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो अकाउंट है वो इस समय अनसपोर्टेड है, क्योंकि यहाँ पर एसबीआई जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है उसको फिलहाल यहाँ पर वजीरएक्स सपोर्ट नहीं करता है, ना ही उसके माध्यम से यहाँ पर हम डिपॉजिट कर पाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पर देख सकते हैं आप कि कैथलॉक श्रीनगर बैंक और डियोस्चिक बैंक और धनलक्ष्मी बैंक और federal bank, retail Indian overseas bank, Jammu and Kashmir bank, Karnataka bank and Karur Vysya bank, Lakshmi Vilas bank, Tamil Nadu mercantile bank, ये सारे के सारे जो बैंक हैं आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप पीएनबी यदि आपका नेट बैंकिंग है, बैंक ऑफ इंडिया है, इन सारे बैंकों के आपके पास जिन जिन लोगों के पास भी यहाँ पर नेट बैंकिंग सुविधा है वो यहाँ से ईजिली आईएनआर में डिपॉजिट कर सकते हैं। दोस्तों सिंपल आपको अपना बैंक चूज करना है, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना है आप इन बैंकों पे ही आपका अकाउंट होगा तब जाके आप आईएनआर से यहाँ पर डिपॉजिट कर पाएंगे। और यहाँ पर जो डेली डिपॉजिट की लिमिट होती है बैंक के थ्रू वो लगभग आप समझ सकते हैं बीस से पच्चीस हज़ार, इससे ज़्यादा आपको करना है तो इसके लिए आपको नेट बैंकिंग के थ्रू आप अपने नेट बैंकिंग पर यहाँ पर इन बैंक जहाँ पर ये वजीरएक्स सपोर्ट करता है उसका आपको अकाउंट ऐड करना पड़ेगा। उसके बाद फिर आप चाहे जितना यहाँ पर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो फिलहाल अब हम बात करेंगे WazirX peer to peer. Peer to peer दोस्तों यहाँ पर फिलहाल बहुत ईजी और सिंपल तरीका है। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको केवल और केवल आपके पास फ़ोन पे या गूगल पे या पेटीएम इनके थ्रू ही आप यहाँ पर सेलर को अपना पेमेंट जो है वो यहाँ पर देख भेज सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो करंट प्राइस यहाँ पर लिखा है अस्सी पॉइंट फाइव नाइन, यहाँ पर आप थोड़ा सा अमाउंट बढ़ा देंगे तो आपका जो पीयर टू पीयर है वो बहुत जल्दी एक्सेप्ट हो जाता है। तो फिलहाल यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट डालना है तो यहाँ पर आपका I N R आ जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर डाला, मुझे चाहिए कम से कम यहाँ पर मैंने पचास यू एस डी टी डाला, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल हमारा जो चार हज़ार उनतीस रुपये का हमें बायर का जो सेलर है उसको पेमेंट करना पड़ेगा। तो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, बाय वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको एक मेल आएगा, उसके बाद वजीरएक्स की तरफ से एक कॉल आएगा और आपको उसमें एक टाइम लिमिट दी जाती है कि फ़िलहाल आपको इस तरीके से यहाँ पर डिपॉजिट करना है। तो आप उसका वहाँ पर आपको जब यहाँ बाय वाले ऑप्शन पे आप जाएंगे तो उस सेलर का आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। वो चाहता है कि अकाउंट में तो अकाउंट का भी ऑप्शन आ जाएगा, वो चाहेगा कि हम यूपीआई के थ्रू लेंगे तो उसका भी यूपीआई आपको मिल जाएगा। तो उस यूपीआई को आपको कॉपी करके सिंपली आपको गूगल पे या फ़ोन पे के माध्यम से आप उसे पे कर सकते हैं और यहाँ पर आप उसको ईजिली कंफर्म कर देंगे और बगैर आप पेमेंट किए आप उसको यहाँ पर कंफर्म नहीं करेंगे, अन्यथा आपका जो अकाउंट है वो लॉक कर दिया जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों आप लोग समझ चुके होंगे कि यहाँ पर डिपॉजिट करना कितना आसान है। और अभी फ़िलहाल यहाँ पर आईएनआर आपने देखा कि बहुत सारे बैंक जो हैं यहाँ पर अभी सपोर्ट कर रहे हैं एज ए पेमेंट के तौर पे, तो आप नेट बैंकिंग से भी कर सकते हो, यहाँ पर पीयर टू पीयर के माध्यम से भी आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ईजिली दो तरीके मिल जाते हैं फंड डिपॉजिट करने के लिए। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।